ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका हलो डॉक्टर में स्वागत है हमारे साथ हैं डॉक्टर निशिकान कुमार जॉइंट रिप्लेस्मेंट सर्जिन उनसे हमने अब तक बात चीत की है हड़ी रोगों से जुड़ी इस्पेशली गठियां के बारे में हमने चर्चा की है कि क पिरसे लो में ब्रेक पे जाने से पहले हमने इलाज के क्या कुछ तरीक के हम उसके बारे में चार्चा की अब जानेगे क्या कुछ टे exposed है उसके बारे में to सुशना करांती के में क्या जाता क्या है हो गया है नई नी तकनीके आ गई है हमारे life के हर phrases में नई नी टेकनीक का हम इस्तमाल कर रहे हैं भाग दौर भरी इस जंदगी और बढ़ती उम्र में लोगों को काफ़ जादा समस्याइं हो रही है तो hip joint से जोड़ी जो समस्याइं होती है वो काफ़ी जादा परेशान करती है इससे जोड़ी कुछ समस्याइं की जो जानकारी है अब हमें दे सकते हैं तो जैसे आपने बिल्कुल सही पुछा है कि आज के जितनी भाग दौर बढ़ी जिंदगी है हमारे उसमें hip joint, hip joint का मतलब कुला, कुले में दर्द का होना इसके कारण बहुत सारे हो सकते हैं खासकर जो पेन होता है कुले में उसमें भी गठिया बहुत ही कॉमन हैं हमारे खासकर बिहार और इंडिया में बहुत ही कॉमन है कारण क्या हो सकते हैं इसके, कारण सबसे पहला होता है, कंडिशन कहते हैं, हम लोग एवियन कहते हैं इसका मतलब होता है A-Vasculonecrosis, इसका मतलब होता है जो hip joint होता है, एक stubulum होता है और नीची femoral head होती है, तो जो femoral head होती है उसकी Vascularity, मतलब कि उसकी blood की growth होती है उसमें उसका रुख जाना, उसके blood की supply को रुख जाना, इसके कारण उसका arthritis होता है इसको AVN कहते हैं, मतलब A-Vasculone इसके कारण क्या गया हो सकते हैं, कारण बहुत सारे हो सकते हैं, पहला कारण जो इंपोर्टेंट है वो है, अल्कोहल, स्मोकिंग, और खासकर कॉर्टिको स्ट्रॉइड, मिन्स स्ट्रॉइड का सेवन, खासकर आयवेदी, घुमेपैथिक दवायों में मिली रहती है इस चीज के कारण होती है, इस कंडिशन में भी एवेएन बहुत कमन होती है, और कभी-कभी चोट लगने के कारण, अगर फ्लेक्चर हो जाता है, नेक फिमर का फ्लेक्चर हो गया, उसके कारण भी ये एवेन होता है, कभी डिसलोकेशन के कारण भी, फ्लेक्चर स्टबलम के कारण भ बताया कि female heart की blood supply रुख गई, तो आप इसमें एक छेद करकर हम लोग कहते हैं core decompression, उसको decompress किया जाता है, ताकि अगल बगल से vascular ingrowth हो और वहां की blood supply बर जाए, तो stage 2A तक ये बहुत successful होती है, इसको करना चाहिए, लेकिन stage 2A के बाद जो होती है, अगर आपका establum जो कुले के उपर का पार्ट हुआ, अगर उसमें भी growth आ गई, उसमें भी गठिया collection आ गया, तो उसको बदलने की जुरत परती है, तो इसको बदलने के लिए आजकल बहुत अच्छी techniques हैं, पहले सिफ cemented होती थी, आजकल uncemented भी options है, जैसा कि इस model में मैं दिखा रहा पार्ट को femoral head किया जाता है, तो इसमें establum वाले portion में हम लोग इसको रीम करकर अंदर एक तरह का एक implant होता है, इसको यहां place किया जाता है, और इसमें एक femur में इसको एक तरह का सनचना बनाकर इस तरह का implant आता है, जिसमें की एक ball होती है और एक stem होती है, stem के दो तिन तरी परीज है, उसको क्या पसंद है, उसकी कैसी financial capacities है, इस पर depend करता है, दोनों के results equally good है, इसको place किया जाता है, इसको place करने के बाद यह आपका काम करता है, और यह बहुत ही successful है, लगभग आपकी पुरी जिंदगी आपको pain नहीं होता है, लगभग सारे movement आप achieve करते हैं, लेकिन इन हाँ, जब जरूरत हो इसकी तब यह करना जाएं, अब यह हमने बात की है, अगर नी रिप्लेस्मेंट की बात करें, तो इन दिनों घुटनों का दर्ड भी काफी जादा आम हो गया है, नी रिप्लेस्मेंट के बारे में भी लोगों को काफी जादा जानकारी नहीं है, और काफी परेशानियों से वह आई और उबरू होते रहते हैं, तो नी रिप्लेस्मेंट के बारे में अगर मैं दर्शकों को आपको जानकारी दे, पहला हो तो मैंने बताया कि नी रिप्लेस्मेंट चाहे घुटने का दर्द, अगर घुटने का दर्द लेट स्टेज में पहला चीज़ होता है कि पेन, इतना ज़्यादा हो कि आप अपने घर के नॉर्मल कामधाम ना कर पाएं, जैसे कि आप आज से छे मेने पहले जी इतना काम कर पा रहे थे, आज उतना काम ना कर पा रहे हूं, तो आपको लेट स्टेज है, एक नॉर्मल समझने के लिए, आप आपको हमेशा एक स्टेज देखने की जरोत नहीं पढ़नी चाहिए कि आपका स्टेज लेट हो गया है, क्योंकि हमें इलाज पिशेंट करना होता है, एक स्टेज करना होता है, तो अगर आपको दर्द इतनी ज्यादा हो रही है, कि आपको अपने नॉर्मल डेटुड डेक् होता है, तो पहला बाद तो एक operation होता है, HTO का मतलब होता है, उसमें घुटने के सिर्फ एक भाग में अगर गठिया होता है, तो यह recommend की जाती है, लेकिन यह कुछ early stage में, 40-50 years तक ही operation करना चाहिए, उसके बाद इसका role थोड़ा कम माना जाता है, यह एक और replacement कहते हैं, हम ल कर सकते हैं, लेकिन अगर घुटने का दोनों पार्ट, मतलब की दोनों compartment या tri compartment, तिनों compartment इन्वाल्व होती है, तो joint replacement option होता है, मैं एक बात फिर इस देगा कहां चाहता हूं कि joint replacement का मतलब नी replacement का मतलब यह नहीं है, कि आपका नी निकाल के दुसरे का नी लगा लगा दिया ज करती है, इरोजिन आने की कर हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ और काटिलेज को छिल कर एक शेप दी जाती है, और उसके ओपर कैपिंग की जाती है, जैसा कि यह नी joint है, तो इसमें इस भाग को femur कहते हैं, इस भाग को tibia कहते हैं, तो जैसा कि यह एक तरह का, यह implant होता है, त पूरा घुटना आपको लगबग पूरी जिंदगी आपका साथ देता है, पूरा जिंदगी का मतलब है कि आपका दर्द नहीं करेगा, पूरी जिंदगी आपको घुटने से दर्द नहीं करेगी, घुटना पूरा मुरेगा, और लगबग पूरी जिंदगी आपको घुट जैनियों के दिमाग में यहां बहुत बढ़ा मित है कि यह प्लेस्मेंट कितना सगस्प्रति हो पाएगा नहीं हो पाएगा लेकिन अगर एक आज का जमाना एविडंस बैस मेरीशिन का जमाना होता है तो अगर आप जाकर सठ्च करें जाकर नेट पर देखें गूगल पर सब् उसके इनुसार पूरे वल्ड में तीन तरह के ऑपरेशन को बेस्ट माना गया है आज की डेट में वन इस केटरेक्ट, टू इस हर्ट सजरी और नमबर थी इस नी रिप्रेस्मेंट इन तीनों ऑपरेशन के बारे में किसी को शंका होने की जरूत बिल्कुल नहीं है जो जितना एक normal operation successful होता है उससे कहीं ज़्यादा successful मैं कहूंगा कि यह operation है करने में कोई बहुत ज़्यादा वक लगता नहीं है 30 मिनट से 35 मिनट में operation पुड़ा खतम होता है और आपको दर्द भी नहीं करता है जो आपको operation से पहले कर रहा है तो अगले दिन से दर्द खतम हो जाता है आप next दिसे चलती है लोगों को दिमाग में रहता है कि operation करेंगे तो कितना दिन बेट पर रहना पड़ेगा बेट पर आपको एक भी दिन रहने के ज़रूत नहीं है आज operation किया, कल से चलना सुरू, कल से घुटना मोडना सुरू होता है तो इसलिए इसमें ये successful वाली बात को तो इस सवाल ही गलत होता है इसलिए मैं हमेशा इस सवाल को बोलता हूँ कि इसके success को लेकर तो कभी question raise करना ही नहीं चाहिए अगर सही तरीके से किया जाए, सही आदमी के हाथों किया जाए तो इस से अच्छा operation आपके गुटने के लिए नहीं हो समता है हम बात करेंगे दॉक्टर साब से और कई सारी latest technologies के बारे में इसमें क्या कोश मसले हो सकते हैं किस तरीके से latest technologies के जर्य इलाज क्या जा सकता है बलाल रुकेंगे एक और शोड़े से break के लिए हलो डॉक्टर में जल लोटते हैं बनने रही है हमारे साथ